Hello everyone, welcome back to my channel English with Shivay classes. आज हम पढ़ेंगे Vijay Tendulkar की, की biography के बारे में। जो स्टूडेंट्स B.A. 4th semester में हैं उनके लिए, और जो अदर्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए Vijay Tendulkar की biography बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इनका पूरा नाम Vijay Dhondopant Tendulkar था। He is an Indian famous playwright, television content writer and political journalist. वो एक बहुत ही famous playwright, television content writer और एक पॉलिटिकल जर्नलिस्ट थे। इनका जन्म 6 जैन 1928 को हुआ था और इनकी डेथ 19 मई 2008 in with a rare disease myasthenia gravis से इनकी डेथ हुई थी। Basically he is a Marathi writer. वो एक मराठी राइटर थे। His plays are known for his unconventional and contemporary themes. उनके जो प्लेस हैं वो अनकन्वेंशनल और कंटेम्प्रेरी थीम्स के लिए जाने जाते हैं। His plays deals with the social realism and real incidents of life. उनके जो प्ले हैं वो सोशल रियलिज्म और जो रियल लाइफ के रियल इंसिडेंट्स हैं उनको डील करते हैं। His plays are performed in various language. उनके जो प्लेस हैं बहुत सारी लैंग्वेज में परफॉर्म्स किए जाते हैं और ट्रांसलेट किए जाते हैं मराठी से। उनके जो फेमस प्ले हैं उनमें गिधाधे, शांतता कोर्ट चालू आहे, इन साथ ही साथ इनका टाइम पीरियड 1961, 1967, घासीराम कोटवाल 1972, साखराम बिंडर 1972, कमला और कन्यादान। कन्यादान B.A. के 4th semester में भी है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसको ही डिस्कस करेंगे। He also wrote screen plays. उन्होंने स्क्रीन प्लेस लिखे हिंदी मूवीज़ के लिए। जो स्क्रीन प्लेस लिखे थे हिंदी मूवीज़ के लिए उसमें निशांत, आक्रोश, अर्धसत्य, इनके लिए उन्होंने स्क्रीन प्लेस लिखे थे। हिंदी मूवी जो है इनके लिए उन्होंने स्क्रीन प्ले लिखे थे। उन्होंने 16 प्ले लिखे चिल्ड्रंस के लिए। उन्होंने स्क्रीन प्लेस लिखे मराठी मूवीज़ के लिए भी उन्होंने स्क्रीन प्लेस लिखे थे। His famous volumes of essays are, उनका जो फेमस वॉल्यूम्स है एसेस का वो रात रानी, कोवाली उन्हें, ये इनके स्क्रीन उनका वॉल्यूम्स है। डूगे सबंच। His collection of stories are Dvandva, Phulpakhare, ये इनके स्टोरीज के कलेक्शन है। He wrote novels also, उन्होंने नॉवेल्स भी लिखे। कादम्बरी एक, कादम्बरी दो, उन्हें बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले।
जिनमें Sangeet Natak Akademi 1970, national film award for best screenplay Manthan, Manthan के लिए उन्हें नेशनल फिल्म अवार्ड भी मिला था 1977 में। Filmfare best screenplay for Aakrosh 1981, Filmfare best screenplay for Ardh Satya 1983, Padma Bhushan 1980, Padma Bhushan मिला था उनको 1984 में, सरस्वती सम्मान मिला था 1993 में, कालिदास सम्मान 1999 और कथा चौदमनी सम्मान 2001 में मिला था। किसी भी राइटर्स को जो अवार्ड्स मिलते हैं और उनका जो टाइम है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है और उनके जो फेमस प्लेस हैं वो भी बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं। Thanks for watching.